देखो क्वेश्चन नंबर नाइन में ये कह रहे हैं कि एक पोल है पाँच मीटर सिक्सटी सेंटीमीटर का, जिसकी शेडो कितनी आ रही है? थ्री मीटर ट्वेंटी सेंटीमीटर। तो ऐसे मान लो ये पोल है फाइव मीटर सिक्सटी सेंटीमीटर, इसकी शेडो इतनी आ रही है। फिर ये कह रहे हैं एक और पोल है जो तीन मीटर ट्वेंटी सेंटीमीटर का, उसकी तुम्हें शेडो बतानी है। तो देखो पोल बढ़ेगा तो शेडो भी बढ़ेगी ऑब्वियसली। ये कह रहे हैं एक और है जिसकी शेडो पाँच मीटर की है, तो तुम्हें उसका हाइट बतानी है। जब शेडो इतनी है तो, तो हाइट बतानी है पोल की, ठीक। तो हम क्या करेंगे, पहले तो हम लोग बेटा ये देखो पाँच मीटर सिक्सटी सेंटीमीटर है, तो मीटर को सेंटीमीटर करो तो five metre is equal to five hundred centimetres, ठीक है, प्लस सिक्सटी भी है, तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा फाइव हंड्रेड एंड सिक्सटी सेंटीमीटर्स। इसकी शेडो कितनी है, तीन मीटर ट्वेंटी सेंटीमीटर, मतलब थ्री मीटर्स का मतलब थ्री हंड्रेड सेंटीमीटर्स और ट्वेंटी सेंटीमीटर्स, तो मैंने पूरा सेंटीमीटर में कर लिया, कितना हो जाएगा थ्री ट्वेंटी, ठीक है, ये भी सेंटीमीटर्स में। उसी तरीके से अगला देखो नेक्स्ट वाले में बेटा, ये क्योंकि तुम्हारा है, रुको नेक्स्ट वाला, सॉरी नेक्स्ट वाला कितना है, टेन मीटर्स है, sorry this is ten metres और फिफ्टी सेंटीमीटर्स, ठीक है। तो देखो दस मीटर फिफ्टी सेंटीमीटर को भी पूरा तुमने अगर सेंटीमीटर में करा तो टेन मीटर्स कितना हो जाएगा, वन थाउजेंड सेंटीमीटर्स, प्लस फिफ्टी कर लो तो वन ज़ीरो फाइव ज़ीरो सेंटीमीटर्स। तुम्हें इसकी शेडो बतानी है। अगला वाला जो है ये पाँच मीटर है, पाँच मीटर को सेंटीमीटर में कर लो, फाइव हंड्रेड सेंटीमीटर शेडो है, तो तुम्हें इस पोल की हाइट बतानी है, ठीक है। आगे ना क्वेश्चन पहले आराम से समझो। अब देखो ये directproportion का ही केस है, क्वेश्चन directproportion का है, पहले तो ये भी समझना है हमें। पोल की हाइट बढ़ेगी तो पोल की शेडो भी बढ़ेगी, तो ये है directproportion का, ठीक सही। क्या हो जाएगा, five sixty upon three twenty is equal to one zero five zero upon x. यहाँ से एक्स की वैल्यू निकाल लो, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो तो five sixty into x is equal to one zero five zero into three twenty. ये फाइव सिक्सटी उठा के यहाँ पे ले आओ, ठीक है, तो ज़ीरो से ज़ीरो गया, एट सेवन ज़ार एट फोर ज़ार थर्टी टू, ठीक है, सेवन से कर लो, सेवन वन ज़ार सेवन, तीन बजे सेवन फाइव ज़ार थर्टी फाइव और ज़ीरो, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, वन फिफ्टी इंटू फोर कितना हो जाएगा ये सिक्स हंड्रेड सेंटीमीटर्स। तो तुम्हें यहाँ पे तो मिल गई भाई पोल शेडो की लेंथ मिल गई सिक्स हंड्रेड, ठीक। अगला देखना है कि अगर शेडो ही पाँच सौ सेंटीमीटर की है तो उसकी हाइट कितनी होगी, ठीक है। तो फिर ये क्या करोगे, five sixty upon three twenty, this upon this is equal to y upon five hundred.
अब देखो बच्चों यहाँ पर तुम जो है इस क्या करोगे, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे, ठीक है, ये फाइव हंड्रेड ऊपर आ जाएगा तो y कितना हो जाएगा, y is equal to five sixty into five hundred upon three twenty, ठीक है, ज़ीरो से ज़ीरो गया, एट फोर ज़ा थर्टी टू, एट सेवन ज़ा फिफ्टी सिक्स, ठीक है, फोर वन ज़ा फोर, वन ट्वेंटी फाइव, तो ये कितना आ जाएगा एट सेवन फाइव सेंटीमीटर्स, ठीक है। अगर मुझे इसे मीटर्स में लिखना है तो मैं इसे क्या लिख सकती हूँ, एट मीटर्स सेवेंटी फाइव सेंटीमीटर। तो ये क्या आ जाएगी यहाँ पर, ये जो शेडो कास्ट कर रहा था पाँच सौ सेंटीमीटर की, उसकी हाइट कितनी हो जाएगी एट मीटर सेवेंटी फाइव सेंटीमीटर्स, ठीक है। क्लियर है बच्चों?